नहीं सब्सक्राइब करें दो, इस एक पॉइंट दूसर आपट दे बिच विचकार असी जो कर सकाथ यहां एकजियम है, कें दे गिवन two distinct points, there is unique line that passes through them. Same point होया कि two given points दे विच्चों सर्फ एक ही line, unique line means एक ही line होएगी, जो ना चो pass करेगी other lines pass करवाऊं दी कोशिश कराँगे ता pass नहीं होनगी है. देखो one point दे विच्चों, जैसी कोई त्राइए किती कोई लाइन क्यों तक जाए वे पीतों क्यों तक बट ओनली वान लाइन ही सी होर कोई भी लाइन इन पॉइंट से विचो पास नहीं हो सकते पॉस्टुलेट नंबर सेकेंड एज अ टर्मिनेटर लाइन कैन बी पड्यूस्ट इंडेफिनेटली टर्मिनेटर मी कि यह ना है कि टार्मिनेटर मीज एटि हो छाण में ही खेंच साथा दों फिफानिट ली पडिवर्ट ली फार्ण का संथ इंच्ञें अगे-डीकी प्रियूद कार दें दू एंट इक टैर्मिनेटर लाइन्ट ऐसिए बहुआएज चाहिए जिथ één आगे-डीवके प्डिय और अनी रेडियस, सरकल दासानू बताँ जी, कोई भी रेडियस बटे तो बटा सरकल भी ड्रॉख कर सकते हैं, छोटे तो छोटा भी, किते भी एनी रेडियस एन्ड एनी सेंटर सी सरकल ड्रॉख कर सकते हैं 4th postulate is all right angles are equal to one another right angle होंदा है अपने को 90 degree so सारे 90 degree angles जो आपने आपस देवेच औकल होनगे all right angles are equal to one another for example एक square होई, rectangle होई देवेच 90 degree दे अगल बांदा है so सारे angles औकल होनगे next 5th postulate is if a straight line falling on two straight lines makes the interior angles on the same side of it कि एक स्ट्रेट लाइन थे ओपर फाल का रही है इंटेर एंगल मिन्स अंदली साइट दे एंगल बना रही है इसां भी बान रही है दन द टो स्टेठ लानिज सिस्वाण अभंज पहले हिवाएं प्रका नोहिएं प्ल्क्राइव फिर एस दन दसीजित्त लियु को सुझे div मतलब है जी यह तो अपने राइट आंगल बढ़े ने इंटीरेर आंगल्स बढ़े ने यह अपने टू राइट आंगल्स द्रालों लेस होने चाहिए दिया ओसाइड ते हे मीट कारने के लाइन्स सो स्टूरेंट्स एप उसलेट तुसी लाइन कारने ने एज इट इस जिवे नर्ज लिख्या होया ओके थैंक्यू